उत्तरप्रदेश विधान सभाचनाओं में भारते जन्ता पार्टी के मुकाबले खरारी हार का सामदा करने वाले समाजवादी पार्टी अर्जच ने एवियम को लेकर वैरल आउडियो को लेकर सवाल खड़ा किया है उन्होंने सुप्रीम कोट और राजपती से संग्यान लेकर सुरक्षा देने की मांगी है अखले श्यादव ने ट्विट किया है कि एवियम पदले जाने को लेकर एक चुनाव अधिकारी की किसी से बात की जो और जियो रिकॉर्डिंग सोशल मीडिया पर चल रही है उच्चितम न्यालय और राष्टपती महुदय उसका संग्यान लेकर वा सरकार संबंदिन व्यक्ति को तुरण संपूर्ण सुरक्षा दे किसी एक व्यक्ति का जीवन हमारे लिए सरकार बनाने से जादा एहम है दरसल सोशल मीडिया पर दो व्यक्तियों की बातचित को और योगारल हो रहा है जिसमें एक व्यक्ति खुद को टीचर बताते हुए कहता है कि उसकी चुनाओं में ड्यूटी लगी थी और उसने देखा कि एव्यम बदल दिये गई है वदावा करते हुए कहते हैं कि सपा की सरकार नहीं आईगी बीजेपी जीतने जा रही है क्योंकि एव्यम बदल दिये गई है वह खुद को सपा समर्थ बताते हुए कहता है कि स्ट्रॉंग रोम में पहुशने से पहले एव्यम बदल दिये गई गुरत लब है कि समाजवादी पार्टिय और खुद इसके मुखिया खिलेशिया दव एग्जिक पोल्स के बाद से ही इव्यम और काउंटिंग में थांदली का आरोप लगा रही है उन्होंने बकाईदा प्रेस कॉन्फरेंस करके सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए थे सपा के कई नेताओं के अलावा पस्चिम बंगाल की मुख्य मंत्री ममता बैनार्जी ने भी आरोप लगाया है कि सपा को गडबड़ी करके हराया गया है गुरुवार को आये नतीजों में भाशपास गडबंदन को प्रच्छन भूमत मिला तो सपा को हार का सामना करना पड़ा है भाशपा गडबंदन को 273 सीटी हासिल हुई तो सपा गडबंदन 125 सीटों पर सिमट गया गुरो रिपोर्ट आइपेन